190 से अधिक फिल्मों में काम कर चुके अभिनेता डैनी डेन्जोंगपा का जन्म 25 फरवरी 1948 को हुआ था। अपने पाँच दशक के लंबे फिल्मी करियर में यह हिंदी, बंगाली, नेपाली और तमिल फिल्मों में काम कर चुके हैं। हालांकि कुछ अंतर्राष्ट्रीय फिल्में भी इन्होंने की हैं। इनका जन्म सिक्किम के एक नेपाली भाषी भूटिया परिवार में हुआ था। इनका परिवार घोड़े पालने का कार्य करता था तो इनकी रुचि भी घुड़सवारी में हो गई। इन्होंने एक साक्षात्कार में एक बार कहा था कि अपनी सहपाठी जया भादुड़ी के कहने पर इन्होंने अपना सरल नाम छोटा करके डैनी रख लिया था। इनकी फिल्मी शुरुआत बी आर इशारा की फिल्म ज़रूरत से हुई थी, लेकिन इनकी बड़ी फिल्म उन्नीस सौ इकहत्तर में बनी मेरे अपने रही। इसके बाद धुंध फिल्म में अपंग और निराशपति के रूप में इन्होंने दमदार अभिनय किया, जिसके बाद इनकी छवि खलनायक के रूप में भी उभरी। डैनी को अक्सर अपनी वास्तविक उम्र से बड़े किरदार मिले, जैसे लव स्टोरी में 1981 में कुमार गौरव के ससुर तो उन्नीस सौ चौरासी में बॉक्सर में मिथुन चक्रवर्ती के पिता की भूमिका निभाई। उन्नीस सौ चौरासी के बाद 1990 के दशक में इन्होंने उस समय के बड़े अभिनेताओं जैसे धर्मेंद्र, जितेंद्र, मिथुन, राजेश खन्ना आदि की फिल्मों में नकारात्मक भूमिकाएं की। चाइना गेट और अशोका में इन्होंने अलग तरह के किरदार निभाए। बहुत कम लोग जानते होंगे कि डैनी एक निपुण गायक भी रहे हैं। डैनी किशोर कुमार, लता मंगेशकर, मोहम्मद रफ़ी और आशा भोसले के साथ गीत गा चुके हैं। डैनी ने नेपाली फिल्मों में भी गीत गाए हैं। काला सोना में आशा भोसले के साथ सुनो सुनो कसम से तो आशा भोसले और मोहम्मद रफ़ी के साथ मुझे दोस्तों तुम गले लगा लो और इसके अलावा किशोर कुमार के साथ बोतल खाली होने तो दो गीत गाया। इनकी प्रमुख फिल्में हैं देवता, सनम बेवफा, गुंजन, खुदा गवाह, क्रांतिवीर, विजयपथ, बरसात, घातक, धुंध, छत्तीस घंटे, बंदिश, धर्म और कानून, आंधी तूफान, इंडियन, अग्निपथ, पाप की दुनिया, 1942 ए लव स्टोरी, चोर मचाए शोर, फकीरा, छत्तीस घंटे, कालीचरण, काला सोना आदि हैं। डैनी की संवाद अदायगी इतनी ज़बरदस्त और प्रभावी रही है कि हीरो भी इनके आगे फीके पड़ जाते थे।